एक और मुद्धा जो इस चुनाव में आया है और वो Economic Advisory Council जो है प्राइम मिनस्टर की उसमें जो जन संख्या का उन्होंने एक अनालिसिस किया है उसमें देखा है कि मुस्लिम पॉपिलेशन 1950 से 2015 के बीच में करीब 43% बढ़ी है उसका इजाफा हुआ हिंदू पॉपिलेशन इ की कोशिश हम लोग कर रहे हैं सरकार की तरफ से तो हमारे ऐसी कोई योजना नहीं है लेकिन भारत की जनता ने इस विशय के ओपर गंबीरता से अध्यन करना चीए सोचना चीए इस पर डिबेट होनी चीए मीडिया में डिबेट होनी चीए इस विशय के बारे में और लोग आज के दिन आप अगर दुनिया भर में चारो तरफ देखे हैं तो कई देशों में चिंता का विशय उबर रहा है और कई देश अपने अपने इस परकार के चेंज इन डेमोग्राफी के उपर चिंता करें हैं विचार करें हैं कई लोग तो खानून भी ला रहे हैं पर भारत एक ऐसा देश है जो इंक्लूजिव है हम सब को लेके साथ में लेके चलते हैं हम लोग आज मुंबई में हैं महराश की बात करते हैं एहम स्टेट है इस चुनाव में यह आप मानेंगे पिछली बार आप लोग शिफसेना के साथ थे 48 में 41 सीटें यहां मिली थी इस बार थोड भारती जनता पार्टी किया थी क्या यह डिफेंड कर पाएंगे क्योंकि बिग पिक्चर में महराश्ट्र बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए आपको याद होगा 2019 का लोग सबाद चुनाओ नरेंदर मोदी जी के नाम पे लड़ा गया मुझे अभी तक याद कि हमारे यहां के एंपी को शिफसेना के एंपी को जिताने के लिए मैं गली-गली में गुमाओं हर एसोसेशन और रेजिनेंट वेलफेर एसोसेशन की मीटिंग्स में लोगों को का है कि आप मोदी जी को देखके वोट करिये मोदी जी का चुनाओ धेश के प्रदान मंति च कहा जाता था हो जाकर होता था कई ऐसे स्टेजिस पे पब्लिक मीटिंग्स में जहां उद्धर ठाकरे जी भी बैठे रहते थे तो यह कहा जाता था कि देवेंदर फट्नविश को मुख्यमंति बनाना है इस चुनाओ उसके बाद विश्वासगाट उद्धर ठाकरे जी ने किसे मुझे मुख्यमंतिरी बनना है और शायद अपने लड़के को स्थापित करने की जो चाहत थे उस लालच में उन्होंने त्याग दिया बादा साहिब ठाकरे का हर एक वो असूल जिसके लिए शेफ सेना खड़ी होई थे हिंदुत्व को त्याग दिया उन्होंने बाद साहिब नो जो बड़ा फेमस उनका वाक्या है कि मैं अपनी पार्टी बंद कर दूँगा लेकिन कॉंग्रेस से कभी गट बंदन नहीं करूँगा उसको त्याग दिया और तुष्ठी करन की राधनीती के साथ उद्व ठाकरे जी जाके राहूल गांधी की गोद में बैट ग कि शिफसेना के अंधुरूनी इसका काफी गुसा था एंपी एमेले भी देख रहे थे कि उनका अगली बार कोई हस्तित्व नहीं रहेगा इस प्रकार से और इस परिस्तिति में लगबग पूरी शिफसेना ने तेह किया कि हमें नेता बदलना पड़े और जब नेता बदला उन्होंने एकना चिंदे जी को नेता बनाया तो कुछ लोगों ने तेह किया कि वो पाटी के बाहर रहेंगे उद्दाव ठाकरी जी एक स्प्लिंटर ग्रूप बनके रहेंगे कोछ दो चार सीनियर लीडर्स ही है उनके पास बाकी पूरे MPs, MLAs, अधिकांज तो ओरिजिनल शिफसेना के साथ ही है तो यह कोई स्प्लिट नहीं है शिफसेना इस इंटेक्ट छोटा स्प्रिंटर ग्रूप बाहर है वैसे ही राष्ट्रवादी कॉंग्रेस अजीत पवार is the natural leader शरत पवार अपनी लड़की को पुचाने के लिए उन्होंने अपनी पार्टी को दोका तो इनको दिया गया बैक स्टैब तो इनको किया गया विश्वास घाट तो मोदी जी और फड़विज जी के साथ हुआ तो इफट ओल सिंपती होगी तो अधिकांच दोगों में इनके लिए सिंपती होगी कुछ मातरा में अजीत पवार के लिए सिंपती होगी जिसक इसको कैसे पढ़ा जाए इसको कैसे देखा जाए मुझे लगते है उन्होंने तो सिर्फ जब शरत पवार जी ने घुटने टेक दिये और उन्होंने बताया कि अब हमारी पार्टी या छोटी पार्टियां कॉंग्रेस में विलीन हो जाएंगी तो यह सफ़ष्ट हो गया और बार्अ मत्य के चुनाओं के बात का तो यह सपस्ट हो गया कि उनुका अंदाज़ा आगिया है कि बारा एंधी मैं सुनेत्र पवार जी जीत रही है और सुप्रिया सुले जी हार रह है और उनको ध्यान में अनके पास तो एखी लक्षभ ए कि कैसे सुप्रिया सुले जी को तो अब तो ना उनका अज राजल सभा रहेगी देने के लिए लोग सभा हार जाएंगे तो इस ते शाहिद उन्होंने सोचा होगा कि मैं सुप्रिया सुले को कॉंग्रेस जोइन करा दूंगा पार्टी में और कुद तो रखा यह नहीं है तो सुप्रिया सुले जी कॉंग्रे पर चल रहे हैं तुष्टी करन की राजनीती एस बेकम दे कॉलिंग कार्ड ओफ उद्धव ठाकरे जी जो कितनी हरानी की बात है उन्होंने हिंदुत्व को ट्याग दिया बाला साहिब के सभी मूल सिधानतों को ट्याग दिया इस बार महराश्च में काफी मुसल्मान उद्ध और योगी आज की उनके लड़के के वहवार को देखके पर उनको ये भी संतुष्टी होगी कि एकनाच छिंदे जी ने उनके मूल सिधानतों को अभी भी संभाल के रखा है और शिवसेना उनकी इंटैक्ट है दुर्भाग्या है कि खुद का लड़का ही वो सिधानतों को लेकिन मेरा मानना है कि जो हमारी नीती है हमारे महायूती की नीती है हम मुसलमानों को भी इन्वाइट करते हैं और मैं तो अपने शेता में देख रहा हूँ बारी मात्रा में हमारे मुस्लिम भाई बैन हमारे को समर्तन दे रहे हमारे साथ है कल भी पूरे एक बड़ा बेटियों के चिंता रहती थी हमें मोदी जी ने उससे निजात दिलाई बेटियों की चिंता से एक डायरेक्ट सवाल आपसे और पूछना चाहूंगा आपने मुसल्मानों की बात की पर महराश्च में यहां पर माराथा सेंटिमेंट जो है वो क्या भारती जनता पार्टी के अभी थोड़ा अगेंट्स्थ है यहां पर माराथा एजिटेशन हुआ मनोज जरांगे पार्टिल जी ने जो है एजिटेशन किया आज भी कुछ क्लारिटी है कि इसमें क्या माराथा भारती जनता पार्टी के साथ है और यह बहुत बड़ा वोड ब्लॉक है यहां पूरी म माराथा हेटो का आरेक्शन कर सकती है वो जानते हैं कि उनका वोट अगर इदूर उदर दे दे तो विफल हो जाएगा ना कोई चुम के आपाएगा ना कोई उनके हेटो की नक्षा कर पाएगा तो मुझे पूरा विश्वास है कि माराथा भाई-बैन महराष्टा के मोदी जी के साथ है और मुदी जी को ही समर्थन आशरवात देंगे प्यू जी मुंबई नॉर्थ आपकी सी